अब हम लगे हाथ कुंडलिनी से संबंधित कुछ भ्रमों के बारे में भी बात कर लेते हैं। kundalini shakti क्या चमत्कारिक शक्ति है? नहीं, ये चमत्कारिक शक्ति नहीं है। kundalini shakti का संबंध आपकी चेतना से है, आपके शरीर से नहीं है। और इस वीडियो में स्टार्टिंग में मैंने बताया कि सोई कुंडलिनी का क्या अर्थ होता है, जागृत कुंडलिनी का क्या अर्थ होता है। सोई कुंडलिनी का मतलब या kundalini shakti का सोना, सोने का मतलब ये है कि आपकी चेतना निम्न स्तर पे है और जागने का मतलब है कि चेतना आपके उच्च स्तर पर पहुंच चुकी है जितना आप जा सकते हैं, ठीक है। शरीर में कहाँ रहती है ये शक्ति? कहीं भी नहीं रहती है। शरीर में सब जगह चेतना रहती है और चेतना को ऊंचा करना आपका कर्तव्य है। कुंडलिनी का क्या, क्या काम है? kundalini shakti के जागरण करने का अर्थ है अपनी चेतना को बढ़ाना, ठीक है। kundalini jagran कैसे करते हैं? जब आप अपनी वृत्तियों से पार पा जाएंगे, अपनी वृत्तियों से मुक्ति पा लेंगे, तब जाके आपकी कुंडलिनी जागृत हो जाएगी। kundalini shakti का शरीर से क्या संबंध है? शरीर से कोई संबंध नहीं है। जैसे देखिए, शरीर से संबंध वैसा ही है kundalini shakti का, जैसा जैसे आप व्यायाम करते हैं ना, तो जो फ़ायदा आपके शरीर को मिलता है वैसा ही आप ध्यान करेंगे तो वो फ़ायदा आपके शरीर को मिलेगा। रक्त संचार अच्छा हो जाएगा, ऑक्सीजन अच्छा हो जाएगा आपके शरीर में, आपके शरीर में कांति आ जाएगी, लालिमा आ जाएगी, आपका, आपके आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी। अगर मैं बचपन से करती तो मुझे चश्मा ही नहीं लगता, क्योंकि मुझे चश्मा स्कूल टाइम से लगा हुआ है। और जैसा कि आपको पता है कि मैं नाइन्टी परसेंट मेरी साधना का भाग भक्ति मार्ग है और टेन परसेंट ध्यान मार्ग है। और ध्यान करने के बाद ही जो सिद्धियों वाला अनुभव था, जो समाधि का अनुभव, ईश्वर प्राप्ति का अनुभव, ये ध्यान करने के बाद हुआ। तो अंत का टेन परसेंट भाग मेरा ध्यान का मार्ग है, है ना। तो अगर शुरू से मैं ध्यान मार्गी होती तो मुझे कभी चश्मा नहीं लगता, इस बात का मुझे अफसोस है, लेकिन उतना भी नहीं है, चलो खैर। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि शरीर का संबंध ध्यान से या kundalini shakti से इतना है कि आपका शरीर स्वस्थ होता है, ठीक है, ऑर्गन ठीक काम करने लगते हैं, स्ट्रेस नहीं होता तो आपके दिल की भी, दिल का भी स्वास्थ्य ठीक रहता है और आपका किडनी का स्वास्थ्य अच्छा रहता है, ओवरऑल फ़ायदा आपको मिलता है, ठीक है। शरीर में ऊर्जा कहाँ कहाँ पर है और कहाँ ट्रैवल करती है। देखिए, शरीर में मैंने बहुत सारे वीडियो देखे जो इस तरीके की बातें करते हैं कि आपका ये ऊर्जा बंद है, यहाँ पे इसको ऐसे खोलना होगा, यहाँ पर ऊर्जा का प्रवाह नहीं हो रहा है, गटर का ढक्कन है जो बंद हो गया है जो खोलना पड़ेगा। तो अजीब अजीब सी बातें मेरे को सुनने में मिलती हैं कि ऊर्जा आपकी नीचे गिर गई है, उसको उठानी होगी, ऊपर उल्टी चल रही है ऊर्जा, उसको सीधी करनी होगी। कैसी अजीब अजीब सी वाहियात सी बातें मैंने सुनी है। तो शरीर में ना ऊर्जा कहीं भी ट्रैवल नहीं करती और ना ही कहीं पर ऊर्जा है। शरीर पर इंफॉर्मेशन ट्रैवल करता है। पूरे शरीर में पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का जाल बिछा हुआ है जो पूरे शरीर से इंफॉर्मेशन को एकत्रित करते हैं और सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक, जो मेरुदंड के अंदर जो स्पाइनल कॉर्ड है उसमें सेंट्रल नर्वस सिस्टम में लेके आते हैं शरीर के विभिन्न भागों से, ठीक है, अलग अलग क्षेत्र में लेकर आते हैं और उस इंफॉर्मेशन को ब्रेन तक पहुंचाते हैं। तो अगर शरीर में कुछ ट्रैवल कर रहा है तो खून ट्रैवल कर रहा है, न्यूरॉन्स ट्रैवल कर रहे हैं, ऑक्सीजन ट्रैवल कर रहा है, ये इंफॉर्मेशन ट्रैवल कर रहा है और आपका सांस है जो ट्रैवल कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें ट्रैवल कर रहे हैं, ऊर्जा कोई ट्रैवल नहीं कर रही है, ठीक है। ये ऊर्जा ऊर्जा के खेल से बचिए, क्योंकि ऊर्जा से संबंधित बहुत सारे मार्केट में फर्जी खेल चल रहा है। ऊर्जा है ही खुद ही में फर्जी, तो संबंधित सारे खेल भी फर्जी है, ठीक है। आगे और क्या बच गया, ये ऑरा क्या होता है? तो ऑरा जैसी भी कोई चीज़ नहीं होती कि किसी का बैगनी ऑरा दिख रहा है, किसी का ब्लैक है, किसी का वाइट ऑरा दिख रहा है, या किसी के शरीर से एक प्रकार का तेज निकलता है, ऐसी बातें भी बहुत लोग बोलते हैं। तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। ये ऑरा वॉरा के चक्कर में आप लोग मत फंसिए। शुद्ध सात्विक सनातन ज्ञान पर ध्यान फोकस कीजिए। ये जब आप ऐसे आबरा कडाबरा चीज़ों के पीछे भागते हो ना, तो शुद्ध जो ज्ञान है उसकी बहुत बदनामी होती है, उसकी वैल्यू गिर जाती है, उसको कोई देखने पूछने वाला नहीं रह जाता, फिर तो ये पूरा सर्कस बन जाता है अध्यात्म भी। तो अध्यात्म को सर्कस मत बनने दीजिए और ना ही किसी भी प्रकार के सर्कस का हिस्सा खुद बनिए, नहीं, नहीं बनना है आपको, ठीक है। तो आई होप आज के इस वीडियो में आपको क्लियर हुआ होगा कि kundalini kya hai. अब हम आगे की वीडियो में जानेंगे नाड़ियों के बारे में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, धन्यवाद।